मास्क औरगनाईजर बनाने का प्लैन किया साथ ही घर की कुछ दूसरी चीज़ों का भी काम बन गया चलिए देखते हैं कि इन दिनों मैंने कहां कहां और कैसे कैसे टाइम यूटिलाईज किया हो सकता है आपको भी कुछ पसंद आ जाए तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि मास्क औरगनाईजर किस तरह बनाये जाएंगे और किस तरह से मास्क को इन में औरगनाईज किया जाएगा तो मैंने यहाँ पे दो खाली टिन के डिबे लिए हैं और इनको कवर करने के लिए मैं जूट, रोप और कुछ लेस का यूज का यूज कर रहे हूँ आइडन सीक के दो वेस्ट बॉक्सिस मेरे पास पड़े थे तो मैं उनी का यूज कर रहे हूँ मैं जूट रोप से ही कवर कर दूँगी क्योंकि लेस मेरे पास कम है तो लेस का यूज में सिर्फ बॉटम साइड में करूँगी आजकल क्राफ्ट में जूट रोप का काफी जादा यूज होने लगा है और इनसे बनी हुई चीजें काफी अच्छी भी लगती हैं आप चाहें तो एक ही बार पूरे बॉक्स पे फैविकोल अप्लाई करके भी से लपेट सकते हैं या फिर ये कम आप साथ साथ भी कर सकते हैं लेस को मैंने पहले ही मेर कर लिया था और वो बॉक्स के कितने पार्ट को कवर करेगी उस पे निशान भी लगा लिया था तो बस जिस तरह हमने जूट रोप को इस पे पेस्ट किया है उसी तरह से हम लेस को भी पेस्ट कर लेंगे तो लीजी एक बॉक्स तयार होने के बाद आप देख सकते हैं इसकी फर्स्ट लोक और इसी तरह से हम दूसरा बॉक्स भी रेड़ी कर लेंगे बॉक्सिस तो रेडी हो गए हैं अब भी हमें इसकी लिट्स को भी पेंट करेंगे लेकिन उसके पहले हम इसके लिए ट्रे रेडी करेंगे तो ये ट्रे घर में किसी गिफ्ट के साथ आई थी और मैंने इसे रख लिया था और आज इसका पॉफेक्ट यूज होने वाला है कुछ बनाना चाहें तो मैं आपको स्जेस्ट करूंगी कि आप इस ट्रे को ग्रे कलर से पेंट करें कलर्स को मिक्स करते वक्त मेरे पास ब्लू कलर कम पढ़ गया इसलिए ये ब्राउन कलर बन गया अधर्वाइस मुझे वो ग्रे कलर चाहिए था जो रेड येलो और ब्लू को मिला के बनता है ब्लू कम पढ़ गया तो रेड और येलो का रेजल तो फिर ब्राउन ही आता है बट नो प्रॉब्लम इस कलर ने भी ट्रे को एक नया और अच्छा लुक दिया लिड्स को पेंट करने के लिए सबसे पहले प्राउमर करना पड़ेगा अधर्वाइस पेंट इस पे टिकेगा नहीं और ये प्राउमर भी आप बहुत एजिली घर पे बना सकते हैं इकल कॉंटिटी ओफ प्रास्टर ओफ पैरिज फैविकॉल और साथे वाइट एक्रेलिक कलर तीनों को मिक्स करेंगे तो प्राउमर रेडी हो जाएगा क्राफ्ट की बहुत सारी आइटम्स में प्राउमर यूज होता है तो इस तरह से प्राउमर अपने घर में पनागी ट्रे का कलर भी बिल्कुल सूक चुका है और इस डाक ट्रे खो थोड़ा सा लाइटन लुक देने के लिए मैं लेस का यूज कर रहे हूँ तो यह इतना सा ही पीस मेरे पास पड़ा हुआ था इसको मैंने फैविकॉल अप्लाई करके इस पे चुपका दिया है इससे यह ट्र कम डेकॉरेटिव पीस अल्मोस्ट रेडी है जस्ट इसके उपर हमने स्टिकर्स लगाने हैं C और D और C से यहाँ पे मतलब है क्लीन मास्क और D से मतलब है डिर्टी मास्क और इस ट्रे को आप रख सकते हैं अपनी घर के एंट्रेंस के पास फैमली के हर मेंबर को C और D का मत अगर आप भी बुक रिडिंग के शौकीन है तो आपके बैड साइट टेबल में कुछ नो कुछ बुक्स जरूर पड़ी रहती होंगी और सिंपली इनको इस तरह से प्लेस करने के बजाए अगर इसे कोई औरगनाईजर मिल जाए तो इन्हें उठाना और वापिस रखना औ और बॉक्स के सेंटर में एक पॉइंट बनाया है बॉक्स के दोनों साइट पे वी बनाते होए लाइन्स लगा दी है और इसी तरह से हम इसको काट लेंगे कटिंग हो जाने के बाद इस तरह से दोनों साइट आपको वी नजर आएगा सेंटर में हमें कट लगाएंगे ताकि हम इसे फोल्ड कर सकें और जहां पर ये दोनों पार्ट्स जॉइन हो रहे हैं वहां पर गम लगाके इनको पेस्ट कर लेंगे दो साइट्स जो ओपन रह गई हैं उनको कवर करने के लिए और बुक्स को स्पोर्ट देने के लिए हमें मेजरमेंट लेके दो पीसिस काटने पड़ेंगे और इन दोनों पीसिस को कटिंग करने के बाद किफ रैप से हम रैप करेंगे और वहां पर पेस्ट कर देंगे इसी तरह से पूरे बॉक्स को हमने इंसाइट आउट अच्छे से कवर करना है बुक ओर्गनाइजर अच्छे से कवर हो जाए उसके बाद हम इसको डेकुरेट कर सकते हैं मेरे पास कुछ स्टीकर्स पड़े थे तो मैं उसी का यूज कर रही हूँ डेकुरेशन के लिए आप चाहें तो किसी लेस का यूज कर सकते हैं थोड़ी बहुत डेकुरेशन कर देने से ये और्गनाइजर के साथ साथ डेकुरेटिव पीस भी बन जाता है कार्ट बोर्ड से बने हुए परजेक्ट लॉंग लास्टिंग तो नहीं होते हैं लेकिन आपने तो वेस्ट मिटीरियल से ही बनाया है जब चाहे दोबारा भी बना सकते हैं और एक बार फिर से उस एरिया को नई लुक दे सकते हैं कीज़ें बार बार अरेंज करने पर भी इस तरह से अगर ड्रॉर्ड मैसी रहते हैं तो डिवाइडर्स आर्दा ओनली सिलूशन ऑनलाइन आपको बहुत से डिवाइडर्स मिल जाते हैं जैसे इस ड्रॉर की लेंथ और विर्थ सेम थी 11.5 इंचिस और हाइट में ले रहे हूँ यहाँ पर 3 इंचिस और इसी साइज की मुझे 6 पटियां काट लेनी हैं यह डिवाइडर्स बनाना बिलकुल भी मुश्किल नहीं है हाँ थोड़ी महनत ज़रूर लगती है और ट्रॉस्ट मी यह उतनी जल्दी भी खराब नहीं होते सारी पटियां काट लेने के बाद हर पटि पे 2.5 इंच की 3-3 लाइन्स लगाएंगे और वहाँ पे सीजर की हेल्प से कट भी लगाएंगे क्योंकि इनी कट्स के थूँ हम सबी पटियों को एक दूसरे में असेंबल करेंगे और खयाल रखें कि डिवाइडर बनाते वक्त आपके ज्रॉर की लेंथ और विट का आप खास खयाल रखें पटियों का साइज छोटा या बड़ा होने से आपको उनकी सेटिंग में प्रॉब्लम भी आ सकती है प्रॉब्लम भी आ सकती है इन डिवाइडर्स के थ्रूब आप अपने सौक्स और अंटरगामर्स को औरगनाईज करके रख सकते हैं और सच भी है चोटे कपड़ों को संभालना ही ज़्यादा मुश्किल होता है और इस तरह के औरगनाईजर्स अगर आपके डॉड्स में हो तो यही ज़रूरी कपड़े मिस्प्लेस होने से भी बच जाएं पहले मैंने माउंट पोर्ट के साथ बनाया था तो उसको कवर करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है लेकिन अगर आप वेस्ट कार्डबूर्ड के साथ बना रहे हैं तो थोड़ा सा अच्छा दिखाने के लिए आपको उसको कवर कर लिना चाहिए और cover करने के लिए आप किसी भी waste paper का use भी कर सकते हैं या फिर gift strap का use कर सकते हैं मैं यहाँ पर adhesive sheet जिसे की wallpaper भी कहते हैं वालपेपर का use कर रहे हूँ और इसका use करने से pasting में लगने वाला time भी बच जाता है और इस drawer की length और width different थी और इस drawer की सभी पट्टियों को मैंने drawer के अंदर ही assemble किया है जिस भी drawer में ये dividers लग गए वो drawer कभी मैसी नहीं होगा और जब सभी लोग अपने अपने काम में busy होते हैं तो stuffy को लगता है कि मुझे कोई क्यों नहीं देख रहा तो attention लेने के लिए फिर वो मेरे आस पास गूमना शुरू कर देता है तो कहने का stand ये है कि dividers आपके bedroom के drawers के लिए चाहिए हो living room के लिए या फिर kitchen के लिए क्यों नहीं waste cardboard से बनाए गए हलके full के dividers बहुत काम करते हैं और जितना चीज़ें organize रहती हैं उतना ही अच्छा उनका use भी होता है और grocery drawers में लगाने से जब चीज़ें messy नहीं होती हैं तो वो waste भी नहीं होती है waste kullards का use आप decorative piece बनाने के लिए भी कर सकते हैं या फिरिंग को drawer में रखके organizer की तरह भी use कर सकते हैं तो मेरे पास 4 kullards पड़े थे तो जिनको मैंने पहले primer कर लिया है primer जैसे मैंने आपको बताया है पहले की घर पे आप कैसे बना सकते हैं primer कर लेने के बाद primer को सूख चाने दें और उसके बाद हम इसको करेंगी paint हर kullard पे मैं दो color का paint करूँगी color दूसरे एरिया में ना जाये उसके लिए मैंने यहापे paper tape लगा दी है paper tape लगाने से आपकी जो line है वो बिल्कुल सीधी आती है और color यहाँ वहाँ भी नहीं फैलता तो चारों kullards के उपर मैंने different colors कर दी हैं वो भी upper side और जब उपर का paint सूख जाये तो हम tape को निकाल देंगे फिर से tape लगाएंगे उस एरिया पे जहाँ पे हम already paint कर चुके हैं उसके बाद हम bottom side को paint करेंगे वो भी different color के साथ और red and yellow को combination तो हमेशा ही अच्छा दिखता है bottom side का color भी सूख गया हो तो tape को निकाल दें और thin brush का use करें उन एरिया को fill करने के लिए जहाँ पे कुछ चूट गया हो चारों kullard paint हो चुके हैं और अब आप अपनी मर्जी से यहाँ पे कुछ faces बना सकते हैं कुछ design बना सकते हैं मैंने यहाँ पे simply eyes और smiley face बनाए हैं अब अपनी मर्जी के accordingly pencil के साथ कोई भी design draw कर सकते हैं उसके बाद paint की help से उसको paint कर लें बहुत ही simple से दिखने वाले color beautiful decorative pieces कम organizer में change हो गए और यह सब ready करने के बाद मुझे ऐसा लगा जैसे मुझे अपनी routine job से break मिल गया हो झाल झाल